सभी मित्रों को होली की हार्दिक बधाइयाँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारे बीच में हमारे बड़े भाई साहब हैं यहाँ पर श्री भुवन चंद कांडपाल जी, त्रिलोचन कांडपाल जी और सभी मेरे छोटे भाई हैं और भतीजे हैं। सभी को और सभी खपडोली ग्रामवासियों को होली की मैं हार्दिक बधाइयाँ देता हूँ। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि हम होली क्यों मनाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हिरण्यकश्यप का जो लड़का प्रहलाद था, उसको, उसकी अच्छाइयों को देख कर के, क्योंकि हिरण्यकश्यप एक राक्षस थे और उसका बच्चा एक धर्म मार्ग पर चल रहा था और वो धर्म मार्ग से उसको हटाने के लिए उन, उसने अनेकों प्रयास किए और अपनी जो राक्षसी बहन है उसको लेकर के आया होलिका को कि इसको वो जला करके नष्ट कर दे। तमाम उसने बहुत कोशिश करी, लेकिन अंत में होलिका की गोद में रख करके प्रहलाद को जलाने का प्रयास किया, लेकिन भगवत कृपा से प्रहलाद बच गए और होलिका का दहन हो गया। और उसी दिन से यह होलिका का जो है पर्व मनाया जाता है। क्योंकि ये बनारस इत्यादि स्थानों में जो होलिका का दहन होता है, पौर्णमासी के दिन होता है, उसके अगले दिन छलड़ी का प्रोग्राम किया जाता है। यहाँ हमारे कुमाऊँ में, गढ़वाल मंडल में जो है चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को यह छलड़ी मनाने का रिवाज है और रीति को समाप्त नहीं किया जा सकता। इसलिए अधिकांश जो तराई क्षेत्र है हमारे उधर कल छलड़ी हो गई थी और हमारे यहाँ आज है शनिवार उन्नीस तारीख को। इसमें हमने पहले भी अपना एक बयान दिया था अखबार वालों को, तो उसमें बहुत से प्रश्न पूछे थे। कारण यही है कि हमारे यहाँ कुमाऊँ में चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा, उदय व्यापिनी जो प्रतिपदा होती है, उसमें होलिका का जो छलड़ी है वो मनाई जाती है। और यहाँ हमारे गांव में चूँकि आज हमारी माताजी का पिछले साल स्वर्गवास हुआ था, मैं मेरी बारसी है, इसलिए हम अब ये गुलाल नहीं लगाए हैं, फिर भी हमारा मन है, हम आए हैं। ऐसे हमारे एक वरिष्ठ दयाल कांडपाल जी हैं, उनके पिताजी का भी पिछले साल स्वर्गवास हुआ था, वो भी आज नहीं है यहाँ पर। वो भी बहुत अच्छा यहाँ पर अपना कार्यक्रम करते हैं। और तमाम ये इधर उधर से लोग आए हैं, अपनी नौकरी से आए हैं, कुछ लोग बाहर से आए हैं, कुछ लोग दिल्ली से आए हैं, अपनी नौकरी से छुट्टी लेकर के बच्चे यहाँ होली मनाने के लिए आए हैं। ये एक अच्छाई, बुराई का जो नाश है, बुराई को हटा करके अच्छाई का प्रवेश जीवन में हो, इसलिए यह होलिका का दहन करके सब लोग अपने घरों में अच्छाई लाएं, अपने जीवन में अच्छाई लाएं और अपना जो है उज्जवल भविष्य करें, इसलिए यह होलिका का जो है पर्व है मनाने का यहाँ पर प्रयास किया जाता है। और सभी इसमें हम ये वीडियो जो भी देख रहे हैं उनसे हम एक निवेदन करते हैं, क्योंकि हम सबसे छोटे हैं इस गांव में, भाइयों में, तो उसमें हम निवेदन कह रहे हैं कि आप लोग जो सयाने लोग हैं वो यहाँ पर बढ़ चढ़ कर आएँ, क्योंकि गांव से पलायन बहुत हो गया है। ये पलायन को कैसे रोका जा सकता है, क्योंकि दिवाली और होली में कम से कम आकर के इस पलायन को रोकने का प्रयास करें।
आप यदि नहीं आएंगे तो आपके घर तो ऐसे बंजर पड़ ही गए हैं, लेकिन गांव, कुछ लोग जो गांव में रह रहे हैं इनको भी बहुत धन्यवाद है कि ये गांव में रह कर के इस कार्यक्रम को कर रहे हैं। इनका उत्साह बढ़ाना चाहिए, इनको प्रोत्साहित करना चाहिए। आप लोगों से जितना सहयोग हो सके उसको करना है। ये चुरमल देवता का मंदिर है, इसको बनाना है, इसमें बैठने के लिए बनाना है। तो अधिक से अधिक संख्या में आप लोग गांव में आए, अपने गांव की तरफ लौटें। होली दीपावली में कम से कम आपको आना चाहिए। और इसी निवेदन को स्वीकार करते हुए पुनः एक बार सभी लोगों को मैं हार्दिक की मंग, हार्दिक मंगल कामनाएं देता हूं। हमारे वरिष्ठ भाई साहब जो यहाँ पर बैठे हैं, बहुत अच्छा उन्होंने यहाँ पर कार्यक्रम किया आज का, उनको भी हार्दिक मंगल कामनाएं। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ, मैं विराम देता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।